हेलो एवरीवन वेलकम तो आवर चैनल दा टॉप एवरीथिंग दोस्तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं बिग बॉस सेजन 14 के कंटेस्टेंट और मॉडल सिंगर एक्ट्रेस सारा गुरुपाल के बारे में सारा गुरुपाल को तो आप सब जानते ही होंगे तो इ प्रुफीशन से एक्ट्रेस मॉडर एंड सिंगर हैं सारा का जनम 19 नवंबर 1991 को फते बाद हर्याना में हुआ और 2020 के हिसाब से 29 साल की हैं सारा ने अपने स्कुल की पढ़ाई अपैक्स पब्लिक स्कुल फते बाद से की और इन्होंने ग्रेजुएशन किया है चितकारा इं यूइश्टी पंजाब से अब बात करते हैं सारा घूरुपाल के करियर के बारे में सारा ने करियर की शुरुआथ मॉडल की और 2012 में सारा ने मिश्णी गर्ड़गा टाइटल जीत कर अपने नाम किया और फिर इन्होंने 2013 में डेब्यू किया पंजाबी म्यूजिक वीडियो जीन के साथ जिसमें इन्होंने एजा मॉडल अपने आपको रिप्रेजेंट किया और इस सौंग को गाया रंजित भावा ने और इसके बाद सारा कई सारे पंजाबी म्यूजिक वीडियो में दिखी जैसे की परांदा, तू चाहीदा और जुत्ती दोस्तो सारा ने फिल्म डेब्यू किया 2017 में पंजाबी फिल्म मंजे बिस्तरे से और इसी साल इन्होंने एक और पंजाबी फिल्म में काम किया जिसका नाम है दंगर डॉक्टर जैली दोस्तो जैसे की आप सबको पता है सारा मॉडल और एक्टर के साथ एक सिंगर भी है तो इन्होंने 2017 में एजा सिंगिंग डेब्यू किया सौंग लग दी अट से और इसके बाद इन्होंने कई सारे गाने भी गाए जैसे की कोई होर वी है पागल सिक्रेट यारी और स्लो मोशन और 2020 में सारा ने काम किया MX Player की वैब सिरीज मिसिज एंड मिस्टर कोहली में और दोस्तों सारा ने अब पाटिसिपेट लिया है बिग बॉस सेजन 14 में तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताए सारा गुरुपाल आपको कैसे लगते हैं चलिए मिलवाते हैं आपको सारा गुरुपाल की फैमिली से तो इनके फादर का नाम है सत्तुपाल सिंग अब बात करते हैं सारा गुरुपाल के हाउस के बारे में तो 2 सारा गुरुपाल का घर जो है वह चंडी गड़ में है कर दो आट करें के karas collection के बारे में तो दोस्तों सारा गुरुपाल के पास odnyई therm between a जिसके पर सौंग करने के लिए कितना लेती हैं तो ये पर सौंग करने के लिए लेती हैं दो से तीन लाख रुपे और सारा गुरुपाल एक मुवी करने के लिए लेती हैं लगवग 30 लाख रुपे वहीं बात करें के नेट वर्थ के बारे में तो इनका नेट वर्थ लगवग 5 गड में आपका फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें